कभी सोचा है? इस देश में गरीब कौन है? सच्चाई ये है कि इसका कोई पक्का पता ही नहीं है. ये कह दिया जाता है कि देश के 73 प्रतिशत लोग, जिन में दलेत, आदिवासी, पिछडे वर्क के लोग है, उनमें से ज्यादातर गरीबी में जी रहे हैं. लेकिन उनमें भी कितने समाजों में लोग कैसे जी रहे हैं, कितना कमा रहे हैं, उनकी जरूरते क्या हैं, यही जानने के लिए जातीगत और आर्थिक गिंती की जरूरत है. बिहार में जातिगत गिंती में पता चला है कि वहां की गरीब आबादी के 88 प्रतिशत लोग दलेत, आदिवासी और पिछडे वर्क के हैं जी हाँ 88 प्रतिशत पता है गरीब तबके की मासी कामदनी कितनी है? 6,000 रुपे से भी कम है इसी आय में खाना, किराना, दवाई, सब सारे देश की आर्थिक और जातिकत गिंती हो तो लाखों दर्दबरी कहानिया मिलेगी आज भी देश की 200 बड़ी कमपनियों की टॉप पोस्ट तक एक भी आदिवासी, दलित और पिछडा नहीं पहुँचा जबकि 85 प्रतिशत मुझदूर पिछडे वर्क से है गूगल सर्च कीजिए कि किसी बड़े मीडिया चैनल का CEO या मालिक, दलित, पिछडा या आदिवासी है कितने पिछडे वर्क के जज है और गटर में बिना मास्क लगाए उतरने वाले वो सफाई कर्मचारी किस समाज के है जब तक अपने हग का पैसा उस आखरी गरीब तक नहीं पहुचेगा इस देश में दो हिंदूस्तान बने रहेंगे बाजपा जातिगत और आर्थिक गिंती का कितना भी विरोध कर ले पर देश के सबसे गरीब लोगों को तभी नयाय मिलेगा जब वे सही तरीके से गिने जाएंगे जब तक जातिगत गिंती नहीं होगी तब तक सरकार को आपके रोटी, कपड़ा और मकान की फिक्र नहीं होगी जातिगत गिंती से ही आपकी पड़ाई, कमाई और दवाई की सही योजना बनेगी किसान, मजदूर और प्रवासी कामगारों, अल्पसंक्यकों की असली हालत पता चलेगी आपके वर्ग की, समाज की, समस्याओं की गिंती होगी तभी उनका हल निकलेगा, सही आरक्षन मिलेगा, सही हिस्सेदारी मिलेगी, हक मिलेगा जब इस देश को चलाने में देश के सबसे कमजोर समाज की आवाज सुनी और गिनी जाएगी तभी ये देश तरक्की करेगा इसलिए जाति गद गिंती के लिए आज ही बोलना होगा जी खोल कर बोलना होगा ताकि आपकी आने वाली पेडियां आपकी ही तरह बिना गिंती बिना हक के मुश्किल के अंधेरों में दम न तोड़ दे